नमस्कार, चुनावी चौसर देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। सारे शय और मात के खेल चुनावों से जुड़े हुए वो अब हम आपको बताने जा रहे हैं। ujjain में सीएम डॉक्टर mohan yadav ने रोड शो किया और bjp के उम्मीदवार अनिल फिरोजिया के लिए वोट मांगे। इस दौरान bjp के उम्मीदवार अनिल फिरोजिया, महापौर मुकेश टटवाल, पूर्व मंत्री पारस जैन मौजूद रहे। रोड शो के दौरान सीएम डॉक्टर mohan yadav ने पक्ष में माहौल बनाया फिरोजिया के।
कुछ ही घंटों का समय बचा है। डॉक्टर mohan yadav अपने गृह क्षेत्र में रोड शो करने के लिए पहुंचे। आप देख सकते हैं अपार भीड़ जो है उनका स्वागत करने के लिए पहुंच रही है। हम उनसे बात करने का प्रयास करेंगे कि भाई साहब, एज ए मुख्यमंत्री पहली बार लोकसभा में प्रचार कर रहे हैं, किस तरह का जन समर्थन देख रहे हैं आप?
मुझे अपार जन समर्थन भाजपा का मिल रहा है। मोदी में माहौल बन चुका, मोदी में ujjain बन चुका है। जनता के बीच जो प्रेम मिल रहा है वो अद्भुत है।
सर, कितनी उम्मीदें हैं? चौथे चरण से आखिरी चरण है मध्य प्रदेश में।
निश्चित रूप से हम सबकी सब सीटें जीतने वाले हैं। 21 सीटें पहले जीत चुके हैं, 8 सीट भी भारी बहुमत से भाजपा जीतने वाली है।
congress के तमाम लोग आज भी ये कह रहे हैं कि आधी सीटें जीतेंगे वो।
congress तो हमेशा बोलती रहती है, लेकिन हर बार वो हारती आती है।
सर, खासकर अगर बात करें तो कुछ इलाकों की कांतिलाल भूरिया लगातार जो बयान दे रहे हैं महिलाओं को लेकर, जीतू पटवारी हो या कोई,
ये congress की कुत्सित भावना, गंदी भावना है। यही कारण है कि congress लगातार जनाधार खत्म कर रही है।
सर दिग्विजय सिंह भी लगातार चौथे चरण में सक्रिय हो गए हैं, प्रचार कर रहे हैं, क्या लगता है कुछ असर पड़ेगा?
पहले इतने साल से सक्रिय है, 20 साल से भाजपा की सरकार है। दिग्विजय सिंह की जमान खत्म हो चुकी है, congress की विश्वसनीयता खत्म हो रही है, वो स्वयं भी चुनाव हार रहे हैं।
छिंदवाड़ा को लेकर क्या प्रोडिक्शन आप?
भाजपा जीत चुकी है चुनाव, जो अभी तक के प्रारंभिक रुझान है। निश्चित रूप से वर्तमान का माहौल हमारे लायक।
बाबा महाकाल की नगरी में किस तरह का जन समर्थन देख रहे हैं आप?
बाबा महाकाल की नगरी में भाजपा के प्रति आशा और आशीर्वाद मिला।
तो फिरोजिया जी भी हमारे साथ मौजूद है। सर, किस तरह का जन समर्थन आप देख पा रहे हैं अपने लिए?
आप खुद देख रहे हैं कि जनता का कितना जन समर्थन है और जनता के दिल में मोदी और मोदी के दिल में जनता।
और 13 मई को होने वाले लोकसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लोकप्रिय प्रत्याशी।
तो देख सकते हैं कि तमाम जो नेता है वो यहाँ पहुंचे हुए हैं और कह रहे हैं कि अपार जन समर्थन जो है वो मिल रहा है और सभी की सभी सीटें जीतेंगे। ये दावा जो है मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav ने किया है। कैमरामैन अजय तंवर के साथ शैलेंद्र सिंह, News18 ujjain.
तो दरअसल lok sabha chunav के चौथे चरण के लिए सीएम डॉक्टर mohan yadav लगातार तूफानी प्रचार कर रहे हैं। इस क्रम में आज वो धार भी पहुंचे। धामनोद में bjp उम्मीदवार के समर्थन में रोड शो किया, लोगों से bjp के पक्ष में मतदान करने की अपील की। धार में bjp उम्मीदवार सावित्री ठाकुर का congress के राधेश्याम मोबाइल से मुकाबला है।
इधर lok sabha chunav के प्रचार रण में पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। इस क्रम में शिवराज सिंह चौहान मंदसौर में चुनावी सभा को संबोधित करने के लिए पहुंचे। इस मौके पर congress नेताओं और शिवसेना के राज्यसभा सांसद संजय राउत पर उन्होंने निशाना साधा। संजय राउत को राजनीति का जोकर बताया। शिवराज ने कहा कि rahul gandhi और congress के नेता उल जुलूल बोल रहे हैं।
कुछ भी बोलते रहते हैं जिसका चुनाव से कोई लेना देना नहीं है। पीएम की लोकप्रियता का मुकाबला नहीं कर पाते तो उनके बारे में इस तरह के शब्दों का अपमान करके, इस्तेमाल करके कोशिश करते हैं अपमानित करने की, लेकिन हर ऐसी बात का जवाब जनता देती है और इस चुनाव में भी देगी।
इधर lok sabha chunav के चौथे चरण के प्रचार में bjp ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा नीमच पहुंचे, bjp उम्मीदवार के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित किया, congress पर निशाना साधा। कहा congress ओबीसी, एससी और एसटी के आरक्षण पर डाका डालने का काम कर रही है।
अंदर रहने का अधिकार है क्या? congress से पूछिए कि मैनिफेस्टो में क्या लिखा है। अल्पसंख्यकों को ओबीसी का दर्जा देकर के आरक्षण देंगे, यानी अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी के आरक्षण में डाका कौन डाल रहा है? congress डाल रही है। और केवल कह नहीं रहे, इन्होंने कर्नाटक में लागू किया है। ये मध्य प्रदेश देश के कोने कोने में लागू करना चाहते हैं, लेकिन मोदी की गारंटी है हमारे दलित भाई बहन ओबीसी किसी का भी आरक्षण ऐसे लोगों को डाका नहीं डालने दिया जाए।
congress भी lok sabha chunav के प्रचार में पूरी ताकत लगा रही है। congress के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी मंदसौर पहुंचे। congress के उम्मीदवार दिलीप सिंह गुर्जर के समर्थन में उन्होंने रोड शो किया। और अब दरअसल उस सीट की बात करेंगे जो लगातार सुर्खियां बटोर रही है। यहां पर दरअसल एक ऐसा उम्मीदवार बीच में आया है जिसकी उम्मीद नहीं थी और इस उम्मीदवार का नाम है नोटा। lok sabha chunav में यह पहली बार होगा कि congress एक सीट पर उम्मीदवार को नहीं बल्कि नोटा के प्रमोशन कैंपेन में जुटी है। जवाब में bjp ने भी छेड़ दिया है बम्पर वोटिंग अभियान। देखिए मिनी मुंबई में नोटा पर सियासी घमासान क्यों मचा हुआ है।
चौथा चरण, नोटा पर सियासी घमासान। नोटा ने किया bjp को बेचैन। इंदौर में चुनाव bjp वर्सेस नोटा। congress का नोटा प्रमोशन कैंपेन। इंदौर में पहले सियासी बम फूटा, उसके बाद नोटा ने सियासी तूफान ला दिया। यह पहली बार है जब इंदौर लोकसभा सीट पर congress का कोई चेहरा ही नहीं, लेकिन कहानी में ट्विस्ट लाकर congress ने bjp की बेचैनी बढ़ा दी और जोर शोर से नोटा के प्रचार प्रसार में जुटी हुई है congress.
पर ये इंदौर शहर का कार्यक्रम, अब जो भी होगा, हो सकता है कि कौन लीड करे कौन नहीं करे, पर इंदौर को जागना पड़ेगा। अगर नहीं जागोगे तो हो सकता है कि आज हम शर्मिंदा है कि हमारा प्रत्याशी चला गया, उसके लिए दुख भी है और सच में रात भर नींद नहीं आई।
2 लाख से ज्यादा वाहनों में लगे मेरा वोट नोटा को के स्टिकर और नोटा के समर्थन में इंदौर में निकाली जा रही रैलियों का ही असर माना जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंदौर सांसद को लिखा गया पत्र। congress के नोटा कैंपेन की हवा निकालने के लिए bjp ने भी मैदानी मोर्चा खोल दिया है। पार्टी के बड़े नेता वोटर को समझाने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ संचालक मोहन भागवत का संदेश भी सोशल मीडिया में प्रसारित कर रहे हैं।
आप खुद सोचिए ना, जब जो congress को जनता वोट नहीं देती तो नोटा में कहां से देगी।
जो अपनी आंखों के सामने लोकतंत्र की हत्या होते हुए देख रहे हैं, उनके मन में तो कहीं ना कहीं नोटा का प्रभाव जरूर आ रहा है।
मिनी मुंबई में बनेगा कौन सा रिकॉर्ड? इधर bjp के कद्दावर नेता और मोहन कैबिनेट के मंत्री कैलाश विजयवर्गीय इंदौर लोकसभा सीट पर न सिर्फ जीत का दावा कर रहे हैं, दावा ये भी कि 8 लाख वोटों के अंतर से जीतेंगे।
अभी तेज गति से दौड़ रहा है, टेक ऑफ करने वाला है। टेक ऑफ करने के लिए एक बार फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनना जरूरी है और इसलिए हम आग्रह करेंगे इंदौर की जनता से कि वे मतदान करने जरूर जाए और भारतीय जनता पार्टी को वोट दें।
2019 के lok sabha chunav में रतलाम में सबसे ज्यादा 35,431 वोट नोटा पर पड़े थे। इंदौर लोकसभा सीट की बात करें तो 2019 में 5,045 वोट नोटा पर पड़े, लेकिन bjp के शंकर लालवानी ने ताई के 2014 में हुई जीत के रिकॉर्ड को भी फीका कर दिया था। लालवानी 5,47,754 वोट से जीते थे, लेकिन इंदौर में मार्जिन ऑफ विक्ट्री का चुनाव माने जाने वाला चुनाव नोटा की एंट्री से दिलचस्प हो गया है। Bureau report, news 18, Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
और मध्य प्रदेश की राजनीति में भी विवादित बयान पर मानो घमासान छिड़े हैं। मध्य प्रदेश के बड़े सीनियर नेता के बयान का मध्य प्रदेश congress के अध्यक्ष समर्थन करते नजर आते हैं और उसके बाद केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इस पूरे मसले को लेकर तीखा पलटवार किया।
महिलाओं का अपमान और हिंदू मुस्लिम राजनीति का सांप्रदायिक घमासान। मध्य प्रदेश में congress पार्टी के वरिष्ठ नेता कांतिलाल भूरिया पर यह गंभीर आरोप bjp लगा रही है। आरोप यह है कि कांतिलाल भूरिया ने अपने सिर्फ एक ही बयान में न सिर्फ मुस्लिम तुष्टिकरण किया बल्कि महिलाओं का अपमान भी किया और इसके साथ साथ बहुविवाह का अप्रत्यक्ष रूप से समर्थन करके नारी गरिमा को भी ठेस पहुंचाई। bjp के भी कई वरिष्ठ नेता कांतिलाल भूरिया के बयान को बेहद आपत्तिजनक मान रहे हैं और इस पर बयानबाजी मध्य प्रदेश से लेकर बिहार तक चल रही है। इस पूरी राजनीति के बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले देखिए कांतिलाल भूरिया ने क्या कहा।
13 मई congress के नेता, कार्यकर्ता, एक एक माता बहन सबको आगे लाओ। और congress सरकार आते ही हमारा जो घोषणा पत्र है, हर महिला को 1-1 लाख रुपया उसके खाते में जमा होगा। एक एक लाख सभी घर की महिलाओं का है, मालूम है कि नहीं? अब जिसकी दो पत्नी तो 2 लोग जाएंगे उसमें।
बिहार के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कांतिलाल भूरिया के इस बयान को सीधे सीधे मुसलमानों के तुष्टीकरण से जोड़ दिया है। गिरिराज सिंह ने साफ साफ कहा है कि क्या अगर किसी की 3 पत्नियां होंगी तो उसको congress पार्टी की सरकार 3 लाख रुपया देगी। कांतिलाल भूरिया के बयान पर छिड़ी राजनीति ने अब सांप्रदायिक रंग ले लिया है।
अच्छा है, यानी मुसलमान को 3 शादी है तो 3 लाख देंगे।
जिस मंच से कांतिलाल भूरिया ने यह बयान दिया, उसी मंच पर मध्य प्रदेश के congress पार्टी के अध्यक्ष जीतू पटवारी भी मौजूद थे। जीतू पटवारी ने कांतिलाल भूरिया के बयान का समर्थन कर दिया।
जो आपके भावी सांसद भूरिया जी, जिन्होंने एक घोषणा बहुत भयंकर कर दी अभी हाल कि जिसकी दो पत्नियां उसको डबल।
मुस्लिम पर्सनल लॉ मुसलमानों को बहु विवाह की इजाजत देता है, लेकिन बहु विवाह की परंपरा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर याचिका दायर की जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस मामले पर एक पीठ का निर्माण भी किया जा चुका है। ऐसे में 2 पत्नियों को 2 लाख रुपए देने के कांतिलाल भूरिया के विवादित बयान ने महिला नेताओं को भी नाराज कर दिया है।
congress पार्टी के जिम्मेदार नेता आए दिनों महिलाओं के लिए अमर्यादित भाषा का प्रयोग करके महिलाओं का अपमान कर रहे हैं। कांतिलाल भूरिया ने कहा है कि congress के घोषणा पत्र में महिलाओं को 1 लाख रुपए देने का प्रावधान है और जिनकी 2 पत्नियां हों उनको हम 2 लाख रुपए देंगे। हम कांतिलाल भूरिया के इस घोर अमर्यादित बयान की निंदा करते हैं।
कांतिलाल भूरिया मध्य प्रदेश के बड़े आदिवासी नेता हैं। भूरिया 1998 में पहली बार लोकसभा सांसद बने। मनमोहन सरकार में कांतिलाल भूरिया मंत्री भी रहे हैं। भूरिया मध्य प्रदेश congress के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं। एमपी के रतलाम से ही कांतिलाल भूरिया congress उम्मीदवार भी हैं। रतलाम लोकसभा सीट bjp का एक गढ़ बन चुकी है। मध्य प्रदेश की सीट पर 2014 और 2019 में bjp ने बड़ी जीत दर्ज की है। ऐसे में congress पार्टी के प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया क्या विवादित बयान देकर चर्चा में आना चाहते हैं? ये बयान उनको फायदा पहुंचाएगा या नुकसान, ये 4 जून को पता चल जाएगा।
वहीं दो महिलाओं वाले बयान पर congress के उम्मीदवार कांतिलाल भूरिया ने अब सफाई भी दी है।
जो चल रहा है वो गलत है। मैंने सिर्फ व्यंग के रूप में कहा था। सभा में बैठे एक आदिवासी युवक द्वारा पूछा गया कि उसकी दो पत्नी है तो क्या उसको भी लाभ मिलेगा, क्योंकि आदिवासी समाज में इसकी कानूनी अनुमति है, इसलिए मैंने व्यंग के रूप में कहा गया। हम हर महिला को 1 लाख रुपए हर साल की गारंटी congress सरकार में देंगे, मतलब हर महिला को 8,500 रुपये हर महीना मिलेगा।
इधर विधायक विक्रांत भूरिया ने वन मंत्री नागर सिंह चौहान पर बड़ा आरोप लगाया। भूरिया ने वन मंत्री पर 10 से ज्यादा अपराधों में शामिल होने का आरोप लगाया। नागर सिंह चौहान का एक वीडियो भी दिखाया, इसमें वो अपने पिता के जेल जाने की बात कह रहे हैं। इस वीडियो के आधार पर भूरिया ने वन मंत्री से स्पष्टीकरण मांगा है और पूछा है कि किन मामलों में जेल हुई उसकी जानकारी दें।
मैं आपके सामने ये सबूत पेश करता हूं। ये सबूत नहीं, बहुत बड़ा सबूत है जिसको कहीं ना कहीं दबाने का पूरा प्रयास करा गया। और आज जैसे कहा जाता है कि सत्य को छुपाया नहीं जा सकता, इसमें नागर सिंह चौहान जी पर जितने भी अपराध दर्ज हुए थे उनमें से कुछ अपराधों की सूची है, एफआईआर के क्रमांक हैं। ये चीज उनको स्पष्ट करना चाहिए और इसकी कॉपी मैं आप सबको दूंगा, क्योंकि ये हर व्यक्ति तक पहुंचने का जवाबदारी आप लोगों की है। जनता को सत्यता पता होना चाहिए कि उनका प्रतिनिधित्व करने जो जा रहे हैं वो किस तरह के लोग हैं।
और यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए।